सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले में मुख्य आरोपी भूपेंद्र सारण और सुरेश ढाका की कोचिंग अधिगम संस्थान पर सोमवार सुबह जेडीए का पीला पंजा चला। जयपुर के गोपालपुरा बाईपास स्थित अशोक विहार कॉलोनी में कोचिंग की इमारत का जेडीए की टीम ने पहले मौका निरीक्षण किया था। इसके बाद इमारत के मालिक और कोचिंग संस्थान के संचालकों को नोटिस जारी कर बहत्तर घंटे में जवाब मांगा था। वहीं 8 जनवरी को दोबारा विशेष नोटिस देकर बिल्डिंग के सामान खाली कर अवैध निर्माण और अतिक्रमण को हटाने के लिए पाबंद भी किया था। सेकंड ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा पेपर लीक प्रकरण के मुख्य अभियुक्तों की ओर से संचालित अधिगम कोचिंग इंस्टीट्यूट पर जेडीए की ओर से कार्रवाई की जा रही है। जेडीए प्रवर्तन शाखा की ओर से बुलडोजर चलाकर बिल्डिंग की ध्वस्तीकरण की कार्रवाई जारी है। मुख्य प्रवर्तन अधिकारी रघुवीर सैनी ने बताया कि आवासीय भूखंडों पर जीरो सेटबैक्स पर बिल्डिंग बायलॉज का गंभीर उल्लंघन कर बने गंभीर प्रकृति के वृहद अवैध व्यावसायिक निर्माण, रोड सीमा पर अवैध कब्जे, अतिक्रमण पर नियमानुसार विधिक प्रक्रिया पूर्ण कर सक्षम स्तर से स्वीकृति प्राप्त करने के बाद आज तकनीकी टीमों की निशानदेही पर प्रवर्तन दस्ते की ओर से जेसीबी, पोकलेन मशीनों, लोखंडा और ड्रिल मशीनों की सहायता से अवैध बिल्डिंग को ध्वस्त किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इमारत के मालिक अनिल अग्रवाल और अधिगम कोचिंग संस्थान के संचालक भूपेंद्र सारण, सुरेश ढाका, धर्मेंद्र चौधरी और छाजूलाल जाट को बहत्तर घंटे का नोटिस जारी किया गया था, जिस पर उपयुक्त जवाब नहीं मिलने पर सोमवार सुबह ध्वस्तीकरण की कार्रवाई शुरू की गई है।